हाय फ्रेंड्स, कैसे आप सब? मैं हूं प्रतीक और आप देख रहे हैं Trading Topper. आज हम बात करने वाले हैं iob शेयर के बारे में, indian overseas bank. आज हम इसका डिटेल टेक्निकल फंडामेंटल दोनों एनालिसिस करने वाले हैं, तो शुरू करते हैं। पहले हम इसका फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं। तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है फोर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है, बहुत ही बढ़िया मार्केट कैप है। स्टॉक पी चेक करो तो फोर्टी वन का स्टॉक पी है, आर सी चेक करो तो फोर का आर सी है, आर ई भी फाइव का है। आर सी और आर ई कंपनी जो है वो हमें एवरेज में दे रही है। इसका जो स्टॉक पी है, स्टॉक पी बहुत ही आगे जा चुका है। बुक वैल्यू एट की चल रही है, करंट प्राइस जो है वो ट्वेंटी टू, तो बुक वैल्यू के हिसाब से भी इस शेयर की प्राइस जो है वो ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है। ये एक अच्छा खासा बैंक है, फाउंडेड इन 1937, तो बहुत ही पुराना बैंक है, ट्रस्टेड बैंक है, तो इसमें डरने की कोई भी बात नहीं है। अगर हम इसके प्रॉफिट को चेक करें तो प्रॉफिट में आ जाते हैं three hundred twenty seven crore का प्रॉफिट इसने बनाया है जून में, उससे पहले 315 करोड़ का था, तो बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट कंपनी जो है बनाती जा रही है। ये जो है लगातार अच्छे प्रॉफिट जो है नए नए अच्छे अच्छे प्रॉफिट जो है वो बना रही है। अगर सालाना प्रॉफिट में आ जाते हैं, सालाना प्रॉफिट 1037 करोड़ का प्रॉफिट, थाउजेंड का आंकड़ा इसने पार कर दिया है। अगर हम पिछली बार देखें तो पिछली बार 831 करोड़ का था, तो पिछले दो ही 2021 में और टीटीएम में दोनों ही में भी प्रॉफिट जो है बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट हमें दिख रहा है। उससे पहले ये कंपनी लॉस कर रही थी लगातार minus eight thousand crore, minus three, minus six, minus three, minus minus, लगभग 2015 से लेकर 2020 तक इस कंपनी ने लॉस झेला है, लेकिन अभी ये कमबैक में आ चुकी है। कंपनी जो है प्रॉफिट कर रही है। इसने सिर्फ एक ही बार 2011 में 1000 का आंकड़ा पार कर दिया था और ये अभी भी उसी लेवल तक पहुंच चुका है। तो हमारे लिए एक पॉजिटिव बात है, कंपनी जो है प्रॉफिट जो है बना रही है। अगर हम इसके प्रोमोटर्स में आ जाते हैं, एसेट चेक करें तो एसेट भी बहुत ही अच्छे खासे बढ़ चुके हैं। Two lakh seventy four thousand पे इसके जो एसेट्स अभी चल रहे हैं। इसी के साथ अगर इनका कैश फ्लो चेक करें तो सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ का जो है इनका कैश फ्लो है अच्छा खासा। अगर हम पिछली बार देखें तो पिछली बार माइनस सिक्स थाउजेंड था, तो उससे माइनस में इन्होंने प्लस में कन्वर्ट कर दिया है, तो ये भी हमारे लिए एक अच्छी बात है। ऐसे कैश फ्लो भी इनका जो है अच्छा है। प्रमोटर्स देखें तो नाइन्टी सिक्स परसेंट शेयर जो है प्रमोटर्स के पास है, तो बाकी के बचते हैं सिर्फ थ्री पॉइंट समथिंग शेयर्स। तो पब्लिक के पास टू परसेंट है, एफ I S के पास जीरो पॉइंट जीरो फाइव मतलब कुछ भी नहीं, डी I S के पास जो है वन परसेंट शेयर्स है। तो सबसे ज़्यादा जो है प्रमोटर्स के पास है, प्रमोटर्स कौन है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो प्रमोटर जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, तो गवर्नमेंट के पास जो है सेवन नाइन्टी सिक्स परसेंट शेयर्स है। तो पूरे शेयर जो इनके पास है, जो ऐसे जो शेयर्स होते हैं जिसमें प्रमोटर्स के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स होते हैं तो उसकी शेयर प्राइस जो है आगे बढ़ने में बहुत ही आसानी होती है। तो पब्लिक के पास सिर्फ टू परसेंट शेयर्स है, तो अगर इसकी प्राइस जो है ऊपर जाती है तो इसे ऊपर जाने में बहुत ही आसानी होती है। तो हमारे लिए एक अच्छी बात है।
अगर हम इसके फंडामेंटल एनालिसिस को देखें तो फंडामेंटली कंपनी बहुत ही स्ट्रांग है। ये एक गवर्नमेंट बैंक है, पीएसयू बैंक है, फिर भी इसके प्रॉफिट जो है वो बहुत ही अच्छे खासे बन रहे हैं। अगर हम इसके टेक्निकल चार्ट पे आ जाए तो टेक्निकल चार्ट पे अगर हम आते हैं तो टेक्निकल चार्ट पे इसमें जो है पिछले दो दिनों से अच्छी खासी बढ़त भी आ चुकी थी, फिर इसमें जो है गिरावट भी आ चुकी है। ये शेयर जो है ट्वेंटी रुपीज़ से डायरेक्ट ट्वेंटी फोर तक पहुंच चुका था। तो लोगों ने इसमें जो है अच्छा खासा वॉल्यूम भी ट्रेड हुआ है, लोग भी इसमें जो है इंटरेस्टेड थे। अगर पब्लिक वोट की बात करें तो सेवेंटी परसेंट लोग जो है बाय की तरफ वोट करें, ट्वेंटी परसेंट लोग जो है वो सेल की तरफ वोट करें और नाइन परसेंट लोग जो है वो होल्ड की तरफ वोट कर रहे हैं। इससे भी हमें यही पता चलता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो बाय की तरफ वोट कर रहे हैं। तो ये भी एक अच्छी बात है, ज़्यादा लोग अगर बाय की तरफ हो गए तो इससे हमें लोगों का मूड भी पता चलता है। अगर प्राइस पे आ जाते हैं तो इसकी प्राइस जो है अच्छी खासी आगे बढ़ चुकी है। इसका जो टारगेट बन रहा है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये शेयर जो फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है। अगर हम इसके पिछले टारगेट देखें तो ये शेयर लगभग अच्छा खासा परफॉर्म अभी भी कर रहा है। अगर हम 2011 में जाएं तो 2000 जब 11 चल रहा था तब इसकी प्राइस जो चल रही थी 180, अभी इसकी प्राइस जो चल रही है वो 22 और इसके प्रॉफिट जो है वो बढ़ चुके हैं, एसेट्स जो है वो बढ़ चुके हैं। ये भी आपको दिखा देता हूँ। अगर प्रॉफिट्स पे आ जाते हैं तो प्रॉफिट दिखा दो 2011 में 1000 का आंकड़ा इसने पार कर दिया था, तब इसकी प्राइस जो चल रही थी वो 180 मतलब 100 के आगे चल रही थी। लेकिन अभी आप देख सकते हैं इसमें जो अच्छा खासा वॉल्यूम भी ट्रेड हो रहा है, इतना पिछले 10 सालों में भी इतना वॉल्यूम ट्रेड नहीं हुआ था। इसके जो प्रॉफिट्स है वो भी ऑल टाइम हाई पे चुक पे पहुंच चुके हैं। तो इससे हमें यही पता चलता है कि शेयर में बहुत ही अच्छा खासा दम है, शेयर और भी आगे जा सकता है। फिर इसकी प्राइस जो है वो हमें कम पे मिल रहा है। अगर हम इसके टारगेट चेक करें तो शॉर्ट टर्म में अगर इसके टारगेट चेक करें तो फर्स्ट रेजिस्टेंस जो आते हुए मुझे दिख रहा है वो है 29 का, 30% जो है इसका शॉर्ट टर्म टारगेट हमें आते हुए दिख सकता है। तो ये अच्छा खासा टारगेट मुझे लग रहा है। तो 30% का टारगेट अगर शॉर्ट टर्म में आता है तो हमारे लिए एक अच्छी बात है। इसी के साथ इसका लॉन्ग टर्म टारगेट देखें तो ये शेयर जो है 50 का आंकड़ा जल्द ही पार पार कर सकता है। अगले एक साल में ये शेयर जो है उधर तक भी जा सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल जो बहुत ही अच्छे खासे सुधर रहे हैं। तो 100% से भी ज़्यादा ये शेयर जो हमें प्रॉफिट करके दे सकता है। इसके वॉल्यूम भी अच्छे ट्रेड हो रहे हैं, पब्लिक कोड भी अच्छा है, फंडामेंटल भी कंपनी स्ट्रॉन्ग है। इसी के साथ इसके चार्ट पैटर्न भी देखें तो चार्ट पैटर्न में नीचे जाने के चांसेस बहुत ही कम है। अगर नीचे जाता है तो 20 का ये सपोर्ट लेके फिर से ऊपर शेयर आ सकता है। तो ओवरऑल कंपनी जो है मुझे अच्छी लग रही है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मैंने इस वीडियो में कोई भी बाय और सेल का सिग्नल नहीं दिया है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई गई है। Thank you.